हेलो थर्ड क्लास, बच्चो आज आपका हिंदी व्याकरन का टर्ण है, हिंदी व्याकरन की कोपी निका लिए और उसमें आपको एक वचन और बहु वचन दिये हुए हैं, बच्चो ये करनें आपको गोडा, घोडे, तोता, तोते, गड़ी, घड़ियां, वस्तु, वस्तुएं, पोधा, पोधे, केला, केले, माला, मालाएं, कहानी, कहानियां, सबजी, सबजियां, नदी, नदियां ओके बच्चो यहाँ पर link दिये हुए है इस्त्री link और पूर लिंक बच्चो यह आपको पहले भी करा हैं बच्चो यह आपको दुबारा अपनी कौपी में करने हैं पती, पतनी, नाना, नानी, दादा, दादी, मामा, मामी, गायक, गाईगा, अध्यापक, अध्यापिका, श्रीमान, श्रीमती, भिकारी, भिकारिन. ठीक है बच्चो? थर्ड क्लास, बच्चो आपको यहाँ पे शब्द प्रायवाची दिये हुए हैं, प्रायवाची शब्द ये भी आपको कोपी में ही करने हैं और लर्ण भी करने हैं, जैसे मनुश्य, नर, मानव, आदमी, बायू, परवत, अनिल, हवा, चांद, शशी, राकेश, ज्रंद्रम दिन, दिवस, वासर, वार, फूल, पुष्प, सुमन, कुसम, बच्चो ये सारे आपको यहाँ तक, नीचे तक करने हैं, अपनी कोपी में, और बच्चो यहाँ आपको लर्ण भी करने हैं, ओके बच्चो, थर्ड क्लास, बच्चो यहाँ पे आपके वलोम शब्द दिये रंक, उल्टा, सीधा, दयालू, निर्देई, शुद, अशुद, पाप, पुन्य, हाथ, जीत, ओके बच्चो तो यह सारे बच्चो आपको कोपी में कंप्लीट करना है, और लर्ण भी करना है, थैंक्यू बच्चो